Hello everyone, welcome to Black Mirror Horror. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के लिए काली डायन और पिशाचनी और उसके साथ ही और भी कई हॉरर स्टोरीज़ लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानियाँ पसंद आएगी। कहानी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की कहानियाँ। हमारी पहली कहानी का नाम है काली डायन। आज मैं आप सभी के लिए एक भूतिया कहानी लाई हूँ और जिसे आप सत्य घटना पर आधारित कहानी भी कह सकते हैं, डाकिनी की। डाकिनी एक आत्मा का ही स्वरूप है, पर ऐसा माना जाता है कि ये स्त्रियों के वेश में घूमती है केवल मध्य रात्रि में, और उत्तराखंड के जौनसार में इसे स्थानीय भाषा में डाक कहते हैं। वैसे ऐसा माना जाता है कि डाक कोई औरत तब बनती है जब कोई औरत गर्भावस्था में मरती है और उसके बच्चे का मोह उसे यहाँ से जाने नहीं देता। ये हो सकता है क्योंकि ममता किसको नहीं होती अपनों से, लगाव किसको नहीं होता अपनों से। कुल मिलाकर ये एक मोह में बन जाती है और मरने के बाद ये विकराल हो जाती है। वो अपने शिशु या पति को किसी भी तरीके से अपने साथ ले जाना चाहती है, अपने लोक में ले जाने की चेष्टा करती है और कई बार विफल प्रयास से वो अन्य का भी अनिष्ट कर देती है। कई वर्षों पहले कुछ लोग बताते थे कि यदि कोई स्त्री तंत्र क्रिया में प्रवीण है तो समझ जाइए कि वो उसके जाल में फंस चुकी है और वो इस तरीके से स्वयं को सिद्ध करती है। डाकिनी ही कई अन्य जीवित नकारात्मक शक्तियों को जन्म देती है। कोई स्त्री को अगर कुछ जैसे पिशाचिनी बनना था तो उसे एक चूल्हे के अंदर से सात बार प्रवेश करना पड़ता था और उसके बाद एक पतले धागे पर चलकर दिखाना होता था। और ये बात एक गुप्त विषय है कि ये कैसे होता था। शायद वो पहले डाकिनी की मदद लेकर कुछ सिद्धियां हासिल करती हैं और तब ये काम और इसे करते ही वो शक्ति संपन्न हो जाती थी। एक गांव है रामगढ़। ये एक देहाती गांव है। गांव में शिक्षा के लिए केवल आठवीं तक का ही विद्यालय है। वहाँ केवल कुछ परिवार ही आर्थिक रूप से थोड़े सक्षम हैं और बाकी सब खेती करके जीवन यापन करते हैं। गांव के दक्षिण की ओर एक विशाल घना जंगल है और जंगल से पहले एक बड़ा बरगद का पेड़ है और लोगों का मानना है कि कई वर्षों से उस पेड़ के नीचे रात को एक तांत्रिक कुछ तंत्र करता है और उसे तलाश है अब एक गर्भवती स्त्री की लाश की, जिसे वह स्वयं को सिद्ध कर सके।
कुछ महीने वो गांव में घूमकर नज़र रखता है और एक दिन उसे संपन्न परिवार की एक स्त्री कुएं पर दिखाई दी, जो आठ माह की गर्भवती स्त्री थी और अब तांत्रिक को उसका शिकार मिल चुका था, पर उसे प्रतीक्षा थी बस एक काली अमावस रात की, जब प्रकाश न के बराबर हो और समस्त पृथ्वी पर नकारात्मक ऊर्जा या शक्ति व्याप्त हो। और ऐसा माना जाता है कि अमावस की रात शैतानी शक्तियों की रात होती है और ठीक चार दिन बाद ही अमावस थी। तांत्रिक ने तंत्र प्रक्रिया से समस्त गांव को नींद के गहरे आवेश में सुला दिया और वो रात के घनघोर अंधेरों में निकल पड़ा अपने शिकार की ओर। वो कुछ ही समय बाद वहां पहुंच जाता है और उस स्त्री को मारकर बरगद के पेड़ पर लटका देता है। अगली सुबह गांव में कोहराम मच जाता है। गांव वाले मिलकर उसका अंतिम संस्कार कर देते हैं, पर तांत्रिक के प्रयोग से उसकी आत्मा मुक्त नहीं हो पाती, क्योंकि उसकी मृत्यु से एक दिन पहले उसे एक बेटी पैदा हुई थी, तो उसका मन अपनी पुत्री पर था, तो वो मुक्त नहीं होना चाहती थी। वो कुछ दिनों बाद सबसे पहले उस तांत्रिक की बहुत भयानक हत्या करती है। तांत्रिक की भी सिद्धियां उसे मिल जाती हैं और वो अब एक शक्तिशाली Dayan बनती है। और प्रकृति का नियम है कि जो भी सबसे शक्तिशाली होता है वो अपने से कमज़ोर लोगों का उत्पीड़न करता है। वैसे ही वो Dayan भी अपने पति और बच्ची को पाने के लिए गांव वालों को डराने लगती है। शुरू शुरू में तो किसी ने भी एक दूसरे से इस बारे में बात नहीं की, पर अब तो भय कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया और लोग अब समूह बनाकर जंगल की ओर जाने लगे। तो फिर कुछ दिन तो सब शांत रहा, पर यह शांति एक बड़े भयानक तूफान के आने से पहले वाली शांति थी। अब गांव वाले फिर सामान्य होने लगे और फिर अचानक एक दिन हरिया, जो गांव में एक लकड़हारा था, वो लकड़ी तोड़ने जंगल गया था और वहीं किसी ने उसकी पिटाई करके बेहोशी की हालत में बरगद के पेड़ पर लटका दिया। और उसने कोशिश की थी कि उसको कौन मार रहा है देखने की, पर कोई दिखाई न दिया। तब दोपहर में जब वो घर नहीं आ पाया तो गांव वाले उसे ढूंढने जंगल की तरफ गए और उसे गांव के वैद्य ने होश में लाया तो वो भूत भूत चिल्ला रहा था। अब एक बड़ी विपदा गांव पर आई। रात को कुछ अजीब अजीब आवाज़ें आनी शुरू हो गई थी। ये तो महाप्रलय की शुरुआत थी और धीरे धीरे उसकी भूख बढ़ गई। अब Dayan के प्रकोप से उस तालाब के पानी में धीरे धीरे परिवर्तन आने लगा और गांव वाले अभी इस बात से अनजान थे। एक दिन एक लकड़हारा फिर पैसों के लोभ में जंगल से लकड़ी की तस्करी के लिए अपने दो साथियों के साथ गया और जंगल में लकड़ी काटने लगे और उन्होंने पैसों के लालच में देर रात तक वहीं काम किया। दिन में तो सब सही था, पर रात को जैसे ही वो घर आ रहे थे तो रास्ते में उन्हें वही बरगद का पेड़ मिला और उसके नीचे बैठ गए। थोड़ी देर बाद ऊपर से कुछ बूंदें गिरी, टप टप टप।
उन्होंने आवाज़ सुनी तो देखा कि वो लाल गाढ़ा खून था। अब तो वे डर गए और जैसे ही उन्होंने ऊपर देखा, एक काली सी आकृति पेड़ के ऊपर से उन्हें देख रही थी और उन्होंने भागना शुरू किया तो वो परछाई भी मानव रूप में परिवर्तित होकर उनके पीछे भागने लगी। पहले एक को गिराया, फिर दूसरे को, और तब तक तीसरा गांव में पहुंच चुका था। उस Dayan ने उन दोनों का खून चूस कर पेड़ पर लटका दिया और अब तीसरा भय के कारण तुरंत गांव वालों को कुछ नहीं बता पाया और कुछ दिन के लिए घर में ही छुपा रहा। अब तो गांव वाले भय से थर-थर कांपने लगे और दूसरी तरफ उस Dayan ने उनके रक्त से गांव की ही एक जीवित स्त्री को अपने वश में करके एक रक्तपिशाचिनी बना दिया। वो देखने में तो एकदम सामान्य लोगों की तरह थी। दिन में वो सामान्य जीवन बिताती और रात को गांव के लोगों को डराना और मारना ये उसका काम था। और धीरे-धीरे शुरू में लोगों के गाय भैंस मारे जाने लगे। अब वो Dayan और खतरनाक बन गई थी और अब वो थी एक काली Dayan. उसकी शक्तियों से वो बहुत ताकतवर हो गई थी। एक दिन रक्तपिशाचिनी उस Dayan की बच्ची को उठाकर ले आई, पर अब बहुत देर हो चुकी थी। नकारात्मकता के आवेश में उसने अपनी उसी बच्ची को मारने की कोशिश की, पर पहली बार वो विफल रही। पता नहीं कैसे माँ की ममता तो अब मर चुकी थी, पर ईश्वरीय कृपा से वो बच गई। अब तो उस Dayan का आतंक उस गांव से दूसरे गांव में भी फैलने लगा। आसपास के गांव वाले भी भय में जीवन व्यतीत करने लगे। एक दिन एक साधु उस गांव की ओर जाते हैं। शायद उन्हें ईश्वरीय शक्ति ने नकारात्मक शक्ति को नष्ट करने के लिए भेजा होगा। जैसे ही उस साधु ने गांव की सीमा में प्रवेश किया तो जोर-जोर से हवाएं चलने लगी। गांव वाले मिलकर बाबा के चरणों में गिर पड़े और उन्हें Dayan के बारे में बताया और गांव वाले उनसे Dayan और रक्तपिशाचिनी से बचने का उपाय पूछने लगे। तो उन्होंने आंखें बंद की और सब कुछ देख लिया। कुछ देर बाद आंखें खोलकर गांव वालों को उपाय बताया कि इसको केवल उस Dayan की बेटी ही नष्ट कर सकती है और रक्तपिशाचिनी तो स्वयं नष्ट हो जाएगी, क्योंकि वो उस काली Dayan की शक्तियों से पैदा हुई है। हमें बस उसको नष्ट करने का प्रबंध करना होगा। साधु ने उस बच्ची के गले में उसकी रक्षा के लिए कालाग्नि नामक रुद्राक्ष पहना दिया और उसे उस बरगद के पेड़ के नीचे जाकर एक अभिमंत्रित कील ठोकने को कहा, जिससे उस काली Dayan को कीलित किया गया, जिससे वह उस परिधि से बाहर न जा सके। और साधु बाबा ने एक छोटा हवन किया और उसकी राख को गांव की सीमा पर छिड़क दिया ताकि कोई अन्य शैतानी शक्ति गांव में प्रवेश न कर सके। अंत में गुड़िया बनाकर उस पर Dayan की आत्मा को कैद करके मंत्रों से उसे कैद कर दिया। उसे उस पेड़ के नीचे जला दिया गया और जैसे ही वो गुड़िया पूरी जली तो उससे एक तेज काला धुआं निकला और काली Dayan हमेशा के लिए मुक्त हो गई और वो महिला भी जो रक्तपिशाचिनी थी सामान्य हो चुकी थी। अब गांव वाले खुशी से रहने लगे और साधु जी ने भी दूसरे गांव की तरफ प्रस्थान किया।
दूसरों की मदद के उद्देश्य से। तो चलिए अब सुनते हैं हमारी दूसरी कहानी, गांव का कच्चा रास्ता। आज मैं बहुत दिनों बाद माँ के कहने पर इंदौर से अपने गांव अनूपपुर जा रहा था। वैसे रास्ता हाईवे पर से होके जाता है, पर मुझे थोड़ी जल्दी थी, इसीलिए मैंने शॉर्टकट के लिए कच्चा रास्ता ले लिया। तभी बीच रास्ते में मेरी बाइक ख़राब हो गई, जिससे मुझे पैदल ही उसे खींच कर ले जाना पड़ रहा था। पंचर बाइक को खींचते खींचते मैं बहुत थक गया था, पर रात भी काफ़ी हो गई थी। अब तो जैसे तैसे बस घर पहुंच रहा था। तभी रास्ते में मुझे एक अम्मा मूंगफली बेचते हुए दिखाई पड़ी, जिसे देख एक पल को मैं तो डर गया, लेकिन अगले पल ही मैंने खुद को संभालते हुए आगे बढ़ा। मैं आज बहुत दिनों बाद अपने गांव जा रहा था, इसलिए मुझे ये नहीं पता था कि कितनी दूरी पर कोई पंचर की दुकान मिल सकती है। इसीलिए मैंने उस अम्मा के पास जाकर जांच पड़ताल करने की सोची। अम्मा जी, ये यहाँ कोई पंचर की दुकान मिलेगी क्या? वो क्या है ना, मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है। मैंने अम्मा की छोटी सी दुकान को अपनी आंखों से स्कैन करते हुए पूछा। हाँ बेटा, क्यों नहीं, यहाँ से थोड़ी दूर जाकर एक चौराहे पर दुकान मिल जाएगी, बोलकर अम्मा मुझे देखकर अजीब ढंग से मुस्कुरा दी। लेकिन मैंने उसे नज़रअंदाज किया और धन्यवाद बोलकर आगे बढ़ने को हुआ तो मेरी नज़र एकाएक उस अम्मा के पैरों पर गई, जो कि उल्टे थे, जिसे देख मेरी तो हवा ही टाइट हो गई। मैं वहाँ से अपनी बाइक को छोड़कर तुरंत भागने लगा। भागते भागते मुझे एक रिक्शा वाला मिला। मैंने उसे हाथ दिया तो उस रिक्शा वाले ने मुझे बिठा लिया। क्या हुआ भाई जी, इतना हाफ क्यों रहे हो? रिक्शा वाले ने मुझे बैक मिरर से देखते हुए पूछा तो मैंने उसे पूरी कहानी बता दी, जिसे सुन वो रिक्शा वाला अधेड़ उम्र का व्यक्ति मुझे देखकर हंसने लगा और बोला, कहीं वो अम्मा ऐसी तो नहीं दिखती थी? बोलकर उसने मेरे बगल में देखा तो वो अम्मा मेरे बगल में ही बैठे मुझे हंसती दिखाई दे रही थी। ये सब देख मेरे तो होश ही उड़ गए। मैं बिना वक्त गवाए रिक्शे से कूद गया। कूदने की वजह से मेरे सर पर हल्की चोटें आई और मैं वहीं बेहोश हो गया। जब सुबह मुझे होश आया तो मैंने पाया आसपास के गांव के कुछ लोग मुझे जगाने की कोशिश कर रहे थे। क्या हुआ भैया, बेहोश कैसे हो गए तुम? उनमें से एक आदमी ने पानी पीने को दिया और मेरी हालत की वजह पूछने लगा, जिस पर मैंने कल रात हुई सारी घटना को बता दिया, जिसे सुन उनमें से एक आदमी बोला, अरे भैया, तुम शहरी लोगों का यही तो काम है, तुम लोग किसी की मानते नहीं हो। यहाँ पर तो पिछले एक साल से भूतों का बसेरा है। इस सड़क पर रात को सात बजे के बाद कोई आता जाता नहीं है। करीब एक साल पहले यहाँ एक अम्मा मूंगफली बेचती थी और उसका पति रिक्शा चलाता था, लेकिन पता नहीं उनकी कुछ उधारी वालों ने उधारी ना लौटाने पर उन्हें मार डाला। तब से उन दोनों की आत्माएं यहीं भटक रही हैं।
अच्छा हुआ जो हुआ सो हुआ, अब घर जाकर नहा धोकर हनुमान जी का पाठ कर लेना, तुम्हारे सर से इतनी बड़ी मुसीबत जो टली है। उनमें से एक आदमी ने मुझे सलाह दी। उन सभी को धन्यवाद बोलकर मैं अपने घर आ गया। जब मैंने अपनी माँ को ये सब बताया तो उन्होंने भी मुझे हनुमान जी का पाठ करने को बोला। मैंने भी नहाकर हनुमान जी का पाठ कर दिया। तब से मैं कभी भी किसी शॉर्टकट या कच्ची सड़क का रास्ता लेने से कतराता हूँ। तो चलिए अब सुनते हैं हमारी अगली कहानी। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में एक छोटा सा पहाड़ी गांव है मोंगपोंग, जो सिलीगुड़ी से 27 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ अक्सर लोग छुट्टियों में पहाड़ों का आनंद लेने आते हैं। मोंगपोंग में कई होमस्टे हैं, उनमें से एक का नाम है सोनार बांग्ला। शुभेंदु का घर पत्थरों से बना हुआ था, जिसकी दीवारों और फर्श पर मिट्टी की लिपाई हो रखी थी, जिस पर उसने जगह-जगह छोटी-छोटी दरिया बिछा रखी थी। घर चारों तरफ से पेड़ों से घिरा हुआ था। शुभेंदु के घर अक्सर अंग्रेज लोग ज़्यादा आते थे रहने के लिए। उन्हें उसका मिट्टी और पत्थरों से बना घर गांव की जीवन शैली का अनुभव करवाता था, जो उन्हें बहुत पसंद था। माँ, कल एक लड़की अमेरिका से आने वाली है, जेसिका नाम है उसका। आंगन वाले कमरे की आज थोड़ी साफ सफाई करवा देना। बारिश का समय है, वैसे ही कोई टूरिस्ट नहीं आ रहा है। बड़ी मुश्किल से जेसिका मैडम आ रही हैं। मैं चाहता हूँ वो जितने भी दिन यहाँ रहे खुश रहे। ठीक है बेटा, मैं समझ गई। कुछ देर बाद बहुत तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। क्या माँ, देखो फिर से बारिश शुरू हो गई। रेनकोट देना ज़रा, मैं जाकर अनिरुद्ध को स्कूल से ले आता हूँ, उसकी छुट्टी का समय हो गया है। ये ले शुभेंदु अपना रेनकोट, जा जल्दी से जाकर मेरे अनिरुद्ध को ले आ, तब तक मैं उसके लिए गर्मा गर्म लूची तल कर रखती हूँ। अनिरुद्ध स्कूल के बाहर एक दुकान के नीचे खड़े होकर शुभेंदु का इंतज़ार कर रहा होता है। शुभेंदु ट्रैफिक जाम में फंस जाता है और थोड़ा लेट हो जाता है। अनिरुद्ध, क्या पापा आप फिर से देर से आए हैं? जब तक बारिश का मौसम रहेगा तब तक आप रोज़ देर से आने वाले हो तो मुझे बता दो, मैं स्कूल से बाहर निकलूंगा ही नहीं जब तक आप नहीं आओगे। आपको पता है चाहे कितनी भी तेज़ बारिश क्यों ना हो, माँ हमेशा टाइम पर आती थी। शुभेंदु, सॉरी बेटा, कल से पक्का टाइम पर आ जाऊंगा लेने। अनिरुद्ध, ओहो पापा, कल इतवार है, स्कूल की छुट्टी है। शुभेंदु, अच्छा अनिरुद्ध, फिर से सॉरी, चल बैठ स्कूटर पर अब। माँ, शुभेंदु तुझे याद है ना आज शनिवार है? हाँ माँ, अनिरुद्ध ने याद दिलाया था मुझे जब उसे स्कूल लेने गया था। शुभेंदु घर के दरवाजे पर ताला लगाकर सोना। तुम भी ना माँ, अभी भी निशी डाक की कहानी पर विश्वास करती हो? हाँ बेटा, ज़माना कितना भी बदल जाए लेकिन कुछ चीज़ें कभी नहीं बदलती। आज अमावस्या है, उसके आने का दिन। आज तक तो वो कभी नहीं आई माँ। वक्त का क्या भरोसा, कभी भी बदल सकता है। तू बहस मत कर, बस ताला लगा दे दरवाजे पर। तभी अनिरुद्ध आवाज़ लगाता है, दादी दादी कब आओगी मुझे सुलाने?
आ रही हूँ अनिरुद्ध। अनिरुद्ध दादी की गोद में सिर रखकर लेट जाता है और पूछता है, दादी ये निशी डाक कौन है? ठीक है बताती हूँ, पहले तो ये बता कि तू मेरा बहादुर बेटा है या डरपोक? दादी मैं तो बहुत बहादुर हूँ। अच्छा तो फिर तुझे निशी डाक के बारे में बताती हूँ। निशी डाक रात को आवाज़ लगाने वाली आत्मा है जो आपको किसी अपने की आवाज़ निकालकर अपने पास बुलाती है और सुनसान जगह पर ले जाकर मार देती है, लेकिन वो दो बार से ज़्यादा नहीं बुला सकती। इसीलिए जब भी तुझे लगे कोई तुझे रात को बुला रहा है तो उसकी आवाज़ तीन बारी सुनना। अगर तीसरी बारी आवाज़ नहीं आई तो मतलब वो निशी डाक है। कभी रात को किसी की आवाज़ आए तो उसके पीछे तो जाना नहीं। अनिरुद्ध बिना कहानी सुने ही सो जाता है। उसे सोता देख उसकी दादी भी सो जाती है। रात के बारह बज चुके होते हैं। सब गहरी नींद में सो चुके होते हैं। अमावस्या काल शुरू हो जाता है। बाहर तेज़ बारिश हो रही होती है। चारों तरफ पेड़ से घिरा होने के कारण बाहर घना अंधेरा होता है। गेट के बाहर जलने वाली लाइट भी अपने आप बंद हो जाती है। अनिरुद्ध की दादी गहरी नींद में सोई हुई होती है। तभी अनिरुद्ध के रोने की आवाज़ आती है, दादी मुझे बचाओ। उन्हें ऐसा लगता है जैसे अनिरुद्ध किसी भयंकर मुसीबत में है और वो बुरी तरह रोते हुए उन्हें आवाज़ दे रहा है। तभी दादी की घबरा कर आंख खुल जाती है और वो देखती है कि अनिरुद्ध बिस्तर पर नहीं है। वो घबरा जाती है। फिर से अनिरुद्ध की रोती हुई आवाज़ आती है, दादी मुझे बचाओ। वो कहती है, मैं आ रही हूँ अनिरुद्ध, तू डर मत मेरे बच्चे, मैं आ रही हूँ। वो भागते हुए दरवाजे की तरफ जाती है और ताला खोलने की कोशिश करती है कि तभी घर के भीतर से आवाज़ आती है, दादी दादी बाहर किधर जा रही हो इतनी रात को? उन्हें कुछ सुनाई नहीं दे रहा होता है, बस वो ताला खोलने की जद्दोजहद में लगी हुई होती है। तभी शुभेंदु भी उठ जाता है और माँ को ज़ोर से झिझोड़ता है, माँ क्या हो गया है तुम्हें, कहाँ जा रही हो? वो अनिरुद्ध की जान खतरे में है, वो मुझे बुला रहा है। माँ होश में आओ, अनिरुद्ध सामने खड़ा है। अनिरुद्ध दादी दादी कहकर उनके गले से लग जाता है। तब उनका ध्यान टूटता है और वो रोने लगती हैं और कहती हैं, निशिडाक आई थी, उसने अनिरुद्ध के रोने की आवाज़ निकाली जिसे सुनकर मैं डर गई थी और अनिरुद्ध को बचाने के लिए बाहर जा रही थी। दादी मैं तो आपके साथ सोया था, मैं आपको दिखा नहीं क्या? नहीं अनिरुद्ध, उस आवाज़ में इतना दर्द था कि तू मुझे सामने होकर भी नहीं दिखा, मुझे तो बस वो आवाज़ ही सुनाई दे रही थी। अनिरुद्ध की दादी कहती है, कल मैं अनिरुद्ध को समझा रही थी और आज मैं खुद ही निशी डाक के झांसे में फंस गई। तू नहीं रोकता मुझे तो आज तो मेरा राम नाम सत्य ही हो जाता था।
माँ की हालत देखकर शुभेंदु भी सकते में आ जाता है। निशी डाक को तो वो अंधविश्वास समझ रहा था, लेकिन ये तो सच निकला। वो माँ और अनिरुद्ध को कमरे में जाकर सुला देता है। सुबह दस बजे जेसिका आ जाती है अपना सामान लेकर अमेरिका से। शुभेंदु उसका स्वागत करता है। जब जेसिका उसे नमस्ते कहती है तो वह चौंक जाता है। आपको हिंदी आती है? हाँ जी, मैं हर साल इंडिया आती हूँ तीन महीने के लिए। मुझे बॉलीवुड फिल्में बहुत पसंद है, बस थोड़ा थोड़ा हिंदी सीख लिया मैंने। अनिरुद्ध उसकी हिंदी बोलता देखकर हंसने लग जाता है। जेसिका, क्या नाम है आपका? Little master. बिना कुछ बोले वो अंदर भाग जाता है। शुभेंदु कहता है, ये मेरा बेटा है और जो सामने खड़ी है वो मेरी माँ है। आपकी वाइफ कहाँ है? मैडम वो दो साल पहले मर चुकी है। ओह सॉरी शुभू। शुभेंदु बहुत बड़ा नाम है, बोलने में डिफ़िकल्ट मतलब मुश्किल लग रहा है। कोई बात नहीं मैडम, तुम भी मुझे जेसिका बुला सकते हो। जी मैडम। ओह सॉरी जेसिका। जेसिका को अपना कमरा बहुत पसंद आता है। वो रोज़ सुबह और शाम को सैर के लिए निकल जाया करती थी पास वाले जंगल में। शुभेंदु के परिवार के साथ वो घुल मिल गई थी। शाम को शुभेंदु को वो अंग्रेज़ी बोलना सिखाने लगी थी। उसे धीरे धीरे शुभेंदु पसंद आने लगा था। सब कुछ अच्छा था यहाँ, बस उसे एक बात खटकती थी कि उसकी माँ इतनी डरी हुई क्यों रहती है। एक अजीब सा डर रहता है उनके चेहरे पर। वो शुभेंदु से इस बात का कारण पूछती है, जेसिका, जिस दिन तुम आई थी उसके एक दिन पहले एक हादसा हो गया था, उसमें माँ की जान जाते जाते बची थी, इसी कारण वो थोड़ी डरी हुई सी रहती हैं। क्या हुआ था शुभू? तुम विश्वास नहीं कर पाओगी, तुम्हें सब अंधविश्वास लगेगा। नहीं ऐसा नहीं है, तुम बताओ मुझे। शुभेंदु ने अमावस्या के दिन जो जो हुआ था वो सब बता दिया, लेकिन जेसिका के चेहरे पर कोई डर नहीं था। ये अमावस्या क्या होती है शुभू? अमावस्या के दिन चांद नज़र नहीं आता और हिंदू मान्यता के अनुसार इस दिन नकारात्मक शक्तियाँ अपने चरम पर होती हैं। इस दिन निशिडाक आती है और अपने शिकार को ले जाती है और मार देती है। You mean night ghost? हाँ वही। इंटरेस्टिंग, फिर तो देखना पड़ेगा उसे। पागल मत बनो, कल अमावस्या है। वो किसी अपने की आवाज़ निकाल कर बुलाती है और अगर तुम उसके पीछे चले गए तो फिर तुम कभी ज़िंदा लौटकर वापस नहीं आते। लेकिन वो सिर्फ दो बार ही आवाज़ देती है। कल हम अपने घर में अंदर से ताला लगाकर सोएंगे, तुम भी लॉक करके सोना अंदर से रूम। अपना ख्याल रखना। शुभेंदु जेसिका को समझा कर चला जाता है। जेसिका सोचती है ये अंधविश्वास है या सच, टेस्ट करके देखना होगा। इन्हीं सब चीज़ों के कारण जेसिका को भारत में रहना रोमांचक लगता था। अगली रात शुभेंदु का परिवार अंदर से ताला लगाकर सो जाता है। शुभेंदु उसे फिर से ख्याल रखने को कहकर अपने घर के अंदर चला जाता है। जेसिका एक बजे तक जागकर निशिडाक का इंतज़ार करती है। वो जब नहीं आती तो वो उसे झूठ समझकर चैन से सो जाती है।
दो बजे करीब जेसिका को शुभेंदु की आवाज़ आती है, जेसिका मेरे पास आओ, जेसिका मेरे पास आओ। उस आवाज़ में इतना आकर्षण और प्यार होता है कि वो अपने आप को रोक नहीं पाती और उस आवाज़ के पीछे चल देती है। उसे बिल्कुल भी होश नहीं होता कि वो कहाँ जा रही है। आवाज़ का पीछा करते करते वो जंगल में पहुँच जाती है, जहाँ गहरा तालाब होता है। वो धीरे धीरे पानी में उतरती जाती है और अंत में डूब जाती है। अगले दिन अखबार में खबर छपती है, अमेरिका से आई एक युवती जेसिका, जो मोंगपोंग गांव में सोनार बंगला होमस्टे में ठहरी थी, उसकी लाश जंगल के तालाब में मिली है। शुभेंदु का परिवार सदमे में होता है। उसकी माँ बड़बड़ाने लगती है, निशिराक फिर से आएगी और हम सबको मार डालेगी, हम सबको मार डालेगी, कहते हुए रोने लगती है। तो चलिए अब सुनते हैं हमारी आज की आखिरी कहानी, रहस्यमय तस्वीर। रात के करीब ग्यारह बज रहे होंगे। आशीष अपने घर में एक कोने में छिपा हुआ था। वो छिप छिप कर एक पेंटिंग को देख रहा था। वो एक बहुत बड़ी पेंटिंग थी जिसमें कोई जंगल दिखाई दे रहा था और साथ ही उसमें एक औरत खड़ी थी जो सफ़ेद कपड़ों में और चेहरे पर पड़े बालों की वजह से वो बहुत ही भयानक दिखाई दे रही थी। मुझे इन सब में पड़ना ही नहीं चाहिए था, आशीष ने घबराते हुए कहा। आशीष के सामने ही घर से बाहर जाने के लिए दरवाज़ा था, लेकिन उसकी हिम्मत बाहर निकलने की नहीं हो पा रही थी। वो घबराया सा ऐसे ही बैठा रहा। वहाँ कोई आने वाला था जिसका उसे इंतज़ार था। ठीक एक घंटे बाद घड़ी ने बारह बजाए और इसी के साथ उस पेंटिंग में हरकत होने लगी। वो औरत जो उस पेंटिंग में खड़ी थी उसमें जान आने लगी और वो कुछ ही देर में उस पेंटिंग से निकलकर बाहर आ गई। आशीष कोने में छिपा हुआ था। छम सी घुंघरू की आवाज़ हुई और आशीष की घिग्गी बंद गई। मैं अब और नहीं रुक सकता, आशीष ने घबराते हुए कहा। आशीष ने अपनी गर्दन निकालकर इधर-उधर देखा तो वहां पर कोई नहीं था। आशीष जल्दी से उठा और दरवाजे की तरफ भागने लगा, लेकिन पीछे से किसी ने उसका पैर पकड़ लिया और आशीष फर्श पर आ गिरा। आशीष ने जल्दी से उठकर देखा तो वहां कोई नहीं था। आशीष फिर से दरवाजे की तरफ पहुंच गया। आशीष ने जल्दी से दरवाज़ा खोला और सामने का नज़ारा देखकर उसका चेहरा पीला पड़ गया। उसके सामने एक नर्तकी खड़ी थी। आशीष ने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर लिया और अंदर जाकर एक कमरे में घुस गया और उसका दरवाज़ा अच्छे से बंद करके बेड के नीचे छिपके बैठ गया।
बाहर से घुंघरूओं की आवाज़ लगातार आ रही थी। अचानक ही वो आवाज़ उस कमरे के पास आकर रुक गई। आशीष का दिल बहुत ज़ोरों से धड़क रहा था। चर्र की आवाज़ के साथ उस कमरे का दरवाज़ा खुल गया, लेकिन कोई भी उस कमरे के अंदर नहीं आया था। कुछ वक्त ऐसे ही गुजर गया। आशीष धीरे धीरे सरक कर बेड के दूसरी तरफ आने लगा कि तभी बेड के ऊपर से दो पैर नीचे लटकने लगे। उनमें घुंघरू बंधे थे। जैसे ही उन पैरों से छनकार हुई, वैसे ही आशीष ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया और दूसरी तरफ से निकलने की कोशिश करने लगा। मैंने तुम्हें पकड़ लिया, दूसरी तरफ से उस नर्तकी ने झांकते हुए कहा। आशीष तेजी से घिसटता हुआ उस बेड से निकलने लगा, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकला वैसे ही किसी ने उसे वापस से उसी बेड के नीचे खींच लिया और आशीष की चीखें उस सभी जगह पे गूंजने लगी। कुछ देर बाद उस घर में आग लग गई। घर की हर एक चीज़ उस आग में जल रही थी, सिवाय उस तस्वीर के जिसमें अब उस औरत की जगह एक नर्तकी नृत्य करने की मुद्रा में दिखाई दे रही थी। कैसी लगी आपको ये कहानियाँ, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मिलती हूँ एक नए वीडियो में कुछ नई और डरावनी कहानियों के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।